Drishti IAS के Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से, जिसमें हमने आपसे पूछा था कान्हा राष्ट्रीय उद्यान किस पहाड़ी या श्रेणी से संबंधित है। आपके ऑप्शन थे option A Mishmi, option B Garo, option C Aravalli या फिर ऑप्शन डी मैकाल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी मैकाल। आप में से कई व्यूअर्स ने इस प्रश्न का एकदम ठीक जवाब दिया है। इसी तरह अपने सुझाव, प्रतिक्रियाएं, जवाब हमें भेजते रहिए, हमें इसका इंतजार रहता है। चलिए अब आगे की बात को एक्सप्लेनेशन से समझते हैं। बीते दिनों नौ बारहसिंगाओं को कान्हा राष्ट्रीय उद्यान से बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में लाया गया। गौरतलब है कि कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। ये मध्य प्रदेश में सतपुड़ा की मैकल श्रेणी में स्थित है, इसलिए विकल्प डी सही है। ये स्तनधारियों की लगभग 22 प्रजातियों का घर है, जिसमें रॉयल बंगाल टाइगर, तेंदुआ, चीतल, बारहसिंगा आदि शामिल हैं। दिलचस्प बात यह भी है कि बारहसिंगा को विलुप्त होने से बचाने के लिए इसे विश्व स्तर पर भी सम्मानित किया गया है। यह अपने सदाबहार साल के वनों के लिए जाना जाता है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प डी मैकाल। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। तो आज के एपिसोड का पहला प्रश्न है, तटीय जलकृषि प्राधिकरण के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, इस प्राधिकरण की स्थापना तटीय जलकृषि प्राधिकरण अधिनियम 2005 के तहत की गई है। कथन दो है, इसका मुख्यालय चेन्नई में स्थित है। उपरोक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या फिर है? आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। चलिए एक्सप्लेनेशन से आगे की बात को समझते हैं। हाल ही में तटीय जलकृषि प्राधिकरण संशोधन विधेयक 2023 को लोकसभा में पेश किया गया। ये विधेयक तटीय जलकृषि प्राधिकरण अधिनियम 2005 में संशोधन करेगा। बता दें कि तटीय जलकृषि प्राधिकरण अधिनियम 2005 तटीय जलकृषि प्राधिकरण की स्थापना का प्रावधान करता है, इसलिए कथन एक सही है। यह प्राधिकरण तटीय क्षेत्रों में तटीय जल कृषि से जुड़ी गतिविधियों और संबंधित मामलों को विनियमित करता है। इसे तटीय क्षेत्रों में एक्वाकल्चर फार्मों के निर्माण और संचालन, एक्वाकल्चर फार्मों का पंजीकरण और तटीय एक्वाकल्चर फार्मों को हटाने या नष्ट करने के लिए नियम बनाने का अधिकार है। इसका मुख्यालय तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में स्थित है, इसलिए कथन दो सही है। इस प्रकार विकल्प सी सही हुआ, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। SWAYAM Portal के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पहला है वीडियो लेक्चर, दूसरा है परीक्षण और क्विज के माध्यम से स्वमूल्यांकन परीक्षण, और तीसरा है संदेह दूर करने के लिए एक ऑनलाइन चर्चा मंच। उपरोक्त में से कौन सी सुविधा इस पोर्टल पर उपलब्ध है? आपके ऑप्शन है केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन, या फिर एक दो और तीन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, एक दो और तीन।
हाल ही में राज्यसभा में शिक्षा राज्य मंत्री ने SWAYAM Portal के बारे में जानकारी दी। उन्होंने बताया कि SWAYAM Portal लोगों को अच्छी गुणवत्ता वाली शिक्षा प्रदान करने के लिए शुरू किया गया है। यह भारत सरकार द्वारा शुरू किया गया कार्यक्रम है। इसे शिक्षा नीति के तीन प्रमुख सिद्धांतों, पहुंच, इक्विटी और गुणवत्ता को प्राप्त करने के लिए डिजाइन किया गया है। इस पोर्टल पर उपलब्ध सुविधाओं में शामिल है, पहला है वीडियो लेक्चर, दूसरा है विशेष रूप से तैयार पठन सामग्री जिसे डाउनलोड या प्रिंट किया जा सकता है, तीसरा है परीक्षण और क्विज के माध्यम से स्वमूल्यांकन परीक्षण और चौथा है संदेह दूर करने के लिए एक ऑनलाइन चर्चा मंच। इसलिए विकल्प डी सही है। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ विकल्प डी, एक, दो और तीन, तीनों ही सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट यानी पीपीआई शब्द का सबसे अच्छा वर्णन कौन करता है? आपके ऑप्शन है भुगतान के तरीके जो क्रेडिट डेबिट कार्ड के माध्यम से किए जाते हैं, भुगतान के तरीके जिनका उपयोग सामान एवं सेवाओं को खरीदने और पैसे भेजने या प्राप्त करने के लिए किया जा सकता है, सरकारी बॉन्ड खरीदने के लिए उपयोग किए जाने वाले भुगतान साधन या फिर शेयर बाजार में लेन देन करने के लिए उपयोग किए जाने वाले भुगतान के तरीके। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, भुगतान के तरीके जिनका उपयोग सामान एवं सेवाओं को खरीदने और पैसा भेजने या प्राप्त करने के लिए किया जा सकता है। चलिए एक्सप्लेनेशन आई की बात को समझते हैं। हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम यानी एनपीसीआई ने बैंकों को सूचित किया कि वे अब यूपीआई का उपयोग करके प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट वॉलेट के माध्यम से किए गए मर्चेंट लेन देन पर शुल्क लगा सकते हैं। प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट यानी पीपीआई भुगतान के तरीके होते हैं। इनका उपयोग वस्तु एवं सेवाओं को खरीदने और वॉलेट में संग्रहित मूल्य का उपयोग करके पैसे भेजने या प्राप्त करने के लिए किया जाता है, इसलिए विकल्प भी सही है। पीपीआई मोबाइल वॉलेट, भौतिक स्मार्ट कार्ड, सुरक्षित टोकन, वाउचर या प्रीपेड फंड तक पहुंच की अनुमति देने वाले किसी भी अन्य गतिविधि के रूप में हो सकता है। इसका उपयोग केवल भारतीय रुपए में किया जा सकता है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी, यानी कि भुगतान के तरीके जिनका उपयोग सामान एवं सेवाओं को खरीदने और पैसे भेजने या प्राप्त करने के लिए किया जा सकता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। मिश्मी जनजाति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? पहला है ईडू, दिगारू और मीजू मिश्मी समूह की उपजातियां हैं। कथन दो है इसकी भाषा को यूनेस्को द्वारा इंडेंजर्ड माना जाता है। और तीसरा कथन है इडू पौराणिक कथाओं के अनुसार इडू मिश्मी द्वारा बाघों को अशुभ माना जाता है। दिए गए कोड का प्रयोग कर आपको सही उत्तर चुनना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों या फिर दो और तीन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ विकल्प सी, यानी एक और दो दोनों ही कथन सही है। हाल ही में राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण यानी एनटीसीए ने घोषणा की कि अरुणाचल प्रदेश के दिबांग वन्यजीव अभ्यारण्य को जल्द ही बाघ अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया जाएगा। इस घोषणा पर इस क्षेत्र के ईडू मिश्मी लोगों ने कहते हुए इसका विरोध किया कि टाइगर रिजर्व जंगल में उनकी पहुंच को बाधित करेगा। बता दें कि ईडू मिश्मी अरुणाचल प्रदेश और तिब्बत में बड़े मिश्मी समूह की उपजनजाति हैं, जबकि दो अन्य मिश्मी उपजातियां दिगारू और मीजू हैं, इसलिए कथन एक सही है। इसकी भाषा ईडू मिश्मी है, जिन्हें यूनेस्को द्वारा लुप्तप्राय या एंडेंजर्ड माना जाता है, इसलिए कथन दो सही है। इस समूह के लिए बाघ विशेष रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि ईडू पौराणिक कथाओं के अनुसार इन्होंने एक ही मां की कोख से जन्म लिया था। इस तरह बाघ उनके बड़े भाई हैं, इसलिए कथन तीन सही नहीं है। इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, यानी कि एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Gramin Krishi Mausam Sewa यानी GKMS योजना किस मंत्रालय या संस्था की एक पहल है? आपके ऑप्शन है कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय, भारत मौसम विज्ञान विभाग या फिर ISRO telemetry tracking and command network. तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, भारत मौसम विज्ञान विभाग। हाल ही में लोकसभा में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी और पृथ्वी विज्ञान राज्य मंत्री ने मौसम आधारित कृषि सलाहकार सेवाओं के बारे में जानकारी दी। उन्होंने बताया कि भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी आईएमडी देश भर में Gramin Krishi Mausam Sewa योजना चला रहा है। इसलिए विकल्प सी सही है। योजना कृषक समुदाय के लाभ के लिए कृषि मौसम विज्ञान सलाहकार सेवा है। इसके तहत अगले पाँच दिनों के लिए जिला और ब्लॉक स्तर पर मध्यम श्रेणी के मौसम का पूर्वानुमान किया जाता है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प सी, भारत मौसम विज्ञान विभाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, PRAVAAH Portal किससे संबंधित है? आपके ऑप्शन है इसरो, भारतीय रिजर्व बैंक, गृह मंत्रालय या फिर भारत मौसम विज्ञान विभाग। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, भारतीय रिजर्व बैंक। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने उसके नियमन के दायरे में आने वाली इकाइयों हेतु रेगुलेटरी प्रोसेस को सरल और सुगम बनाने के लिए एक पहल की है, इसलिए विकल्प बी सही है। इस पहल के तहत PRAVAAH Portal विकसित करने का निर्णय लिया गया है। प्रवाह का पूरा नाम platform for regulatory application validation and authorisation है। ये पोर्टल संस्थाओं को रिजर्व बैंक से लाइसेंस या प्राधिकरण या विनियामक अनुमोदन के लिए आवेदन करने में सक्षम बनाएगा। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प बी, भारतीय रिजर्व बैंक। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, इस उद्यान को वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था। कथन दो है, इसे वर्ष दो हज़ार सात में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। उपरोक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या फिर है? आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही है। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। हाल ही में भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान का दौरा किया। कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान भारत के असम राज्य का एक राष्ट्रीय उद्यान है। इसे वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था, इसलिए कथन एक सही है। इसे वर्ष दो हज़ार सात में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था, इसलिए कथन दो भी सही है। इस तरह विकल्प सी सही हो जाएगा। इसे वर्ष नाइनटीन एटी फाइव में यूनेस्को की विश्व धरोहर घोषित किया गया था। इसे बर्ड लाइफ इंटरनेशनल द्वारा एक महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्र के रूप में भी मान्यता दी गई है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, यानी एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित नृत्यों पर विचार कीजिए। पहला है चामसांग नृत्य, दूसरा है चांगलो नृत्य और तीसरा है मोन्यू आशो नृत्य। उपरोक्त नृत्यों का संबंध किस भारतीय राज्य से है? आपके ऑप्शन है असम, नागालैंड, मेघालय या फिर मणिपुर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, नागालैंड। हाल ही में नागालैंड के कोहिमा में जी ट्वेंटी के प्रतिनिधियों का पारंपरिक नागा नृत्य से स्वागत किया गया। आपको बता दें कि नागालैंड के प्रमुख नृत्यों में चांगसांग, चांगलो और मोन्यू आशु प्रमुख रूप से शामिल हैं। चांगसांग नृत्य एक पारंपरिक लोक नृत्य है जो नागालैंड की चांग नागा जनजाति द्वारा किया जाता है। चांगलो नृत्य भी चांग जनजाति द्वारा किया जाता है, जिसे दुश्मनों के खिलाफ अपनी जीत का जश्न मनाने के लिए करते हैं। वहीं मोन्यू आशो नागालैंड की फोम जनजाति द्वारा किया जाने वाला एक आकर्षक नृत्य है, इसलिए विकल्प बी सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ विकल्प बी नागालैंड। चलिए अब पहुंच गए अंतिम प्रश्न पर। तो अंतिम प्रश्न है, शहरी बुनियादी ढांचा विकास निधि यानी UIDF के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, इसका प्रबंधन राष्ट्रीय आवास बैंक द्वारा किया जाएगा। कथन दो है, इसका उपयोग केवल टीयर थ्री शहरों में शहरी बुनियादी ढांचा तैयार करने के लिए किया जाएगा। उपयुक्त में से कौन से ऐसे कथन सही है या फिर है? आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ विकल्प ए, केवल एक कथन ही सही है। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। हाल ही में आवास और शहरी मामलों के राज्य मंत्री ने लोकसभा में एक प्रश्न के लिखित उत्तर में शहरी बुनियादी ढांचा विकास निधि के बारे में जानकारी दी। शहरी बुनियादी ढांचा विकास निधि यानी UIDF की स्थापना की घोषणा केंद्रीय बजट 2023-24 में की गई है। इस निधि का प्रबंधन राष्ट्रीय आवास बैंक द्वारा किया जाएगा, इसलिए कथन एक सही है। वहीं इस निधि का उपयोग टीयर टू, टीयर थ्री शहरों में शहरी बुनियादी ढांचा तैयार करने के लिए किया जाएगा, इसलिए कथन दो सही नहीं है। इस प्रकार विकल्प सही है। बताते चले कि पचास हजार से एक लाख की आबादी वाले शहरों को टीयर टू शहरों के रूप में वर्गीकृत किया जाता है, जबकि बीस हजार से पचास हजार की आबादी वाले शहरों को टीयर थ्री शहरों के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ए, यानी केवल एक कथन ही सही है। चलिए अब नोट कर लीजिए एपिसोड का अभ्यास प्रश्न। कभी-कभी समाचारों में दिखने वाली समुद्रयान परियोजना क्या है? आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए भारतीय नौसेना द्वारा किया गया अनुसंधान अभियान, ऑप्शन बी भारतीय तटरक्षक के लिए एक नई पोत विकास योजना, ऑप्शन सी समुद्री पर्यटन के विकास के लिए एक परियोजना, या फिर ऑप्शन डी गहरे समुद्र में दुर्लभ खनिजों की खोज के लिए एक परियोजना। तो वे इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना न भूलें। जल्द ही मिलते हैं नए एपिसोड में नए नए सवालों और उनके नए नए जवाब और जानकारियों के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।